किसी भी बीमारी के आयरवेदिक चिकित्सा या हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल आयरवेदिक समदान को सब्सक्राइब जरूर करें आज हम बात करेंगे दातों के मजबूती के लिए कुछ नुष्खों के बारे में दातों की मजबूती के लिए यदि मल मुत्र त्याग के समय रोजाना उपर नीचे के दातों को भीच कर बैठाया जाये तो दात जीवन भर नहीं हिलते इस से दात मजबूत होते हैं और जल्दी नहीं गिरते लक्वा मारने का डर भी नहीं रहता इस प्रकार मल त्याग और मुत्र त्याग के समय दातों को आपस में दबा कर रखने से दातों की सभी बिमारियों से बचाव होता है इस्त्री, पुरुष, बालग, सभी को जब भी वेशौश तथा मुत्र करने जाए ऐसी आदत अवश्य डालने चाहिए इससे दातों का पायरिया, दातों से खून या पीब बहना, दातों का हिलना बहुत शिखरे बंद हो जाता है हिलते दातों आश्चरे जनक रूप से द्रीड हो जाते हैं इस प्रयोग से कई ऐसे रोगी ठीक हो चुके हैं, जिन्हें डॉक्टर लोग सभी दात उखरवाने की सलाह दे चुके थे मलत्या के समय मुह को बंद रखने से सहजी विवीध रोग के किटारूओं का मुख मार द्वारा प्रवेश से बचाव होता है अगर आपके जहन में कोई सवाल या परमर्चो तो कमेंट ज़रू करें, धन्यवाद